Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. So आज हम bsc home science course के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं होम साइंस क्या है। होम साइंस के अंतर्गत आपको बहुत से अलग-अलग subjects like humanities and science subjects, दोनों तरह के सब्जेक्ट्स आपको स्टडी करने होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि होम साइंस सिर्फ होम मैनेजमेंट तक ही सीमित नहीं है। इसमें आप physics, chemistry, biology, physiology, child development, rural development, food and nutrition, textiles, clothing आदि के बारे में पढ़ते हैं। हाउस कीपिंग के अलावा हेल्थ, फूड, टीचिंग या फैशन, एनजीओ, ये क्षेत्र भी होम, अ, साइंस के दायरे में आते हैं। इसमें आपको थ्योरी एंड प्रोजेक्ट वर्क करना होता है। सो आपको थ्योरी एंड प्रैक्टिकल वर्क रहता है। bsc home science उन लोगों के लिए एक बेहतर प्लेटफॉर्म है जो हाउस होल्ड मैनेजमेंट या इकोनॉमी या फिर creative career like fashion designing, interior designing या नॉलेज ऑफ, uh, लाइफ स्टाइल का पाथ, uh, चूज करते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए यह एक अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। इसमें आपको अलग-अलग कोर्सेज में, अ, कोर्सेज अवेलेबल हैं जिनको आप कर सकते हैं। इसमें डिप्लोमा कोर्सेज अवेलेबल हैं, ग्रेजुएशन बेस पर भी इसमें अलग-अलग जैसे बीएससी या बीए होम साइंस से आप कर सकते हैं। हायर क्वालिफिकेशन भी आप इसमें ले सकते हैं। सो, आज हम इस video main bsc home science के बारे में जानेंगे। हम जानेंगे इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, duration, fees, admission, syllabus, top colleges and job opportunities के बारे में, साथ ही जो रिक्रूटिंग एरियाज कौन-कौन से हैं जहां पर आप जॉब ले सकते हैं। सो, ये सारी जानकारी हम bsc home science से रिलेटेड जानेंगे। सो, अगर आपने 12th कंप्लीट कर लिया है और आप bsc home science करना चाहते हैं या bsc home science के बारे में आप डिटेल में जानकारी चाहते हैं, video को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक पूरा देखिएगा। हम सारे पॉइंट्स इस video में डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने जाना होम साइंस क्या है, आप इसमें क्या स्टडी करते हैं। अब हम जानेंगे bsc home science से रिलेटेड पूरी जानकारी। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे एलिजिबिलिटी। bsc home science करने के लिए आपका 12th पास होना जरूरी है। आप 12th पास हैं, साइंस सब्जेक्ट से हैं तब भी आप कर सकते हैं, आर्ट सब्जेक्ट से हैं तब भी आप इसको कर सकते हैं। सो आपका 12th पास जरूरी है। मिनिमम, अ, किसी किसी इंस्टीट्यूट में मिनिमम 50% मार्क्स रखा गया है। वैसे आपको इसमें एडमिशन मिल जाता है, परसेंटेज का इतना, अ, सभी इंस्टीट्यूट में नहीं रहता है, जो टॉप इंस्टीट्यूट है वहाँ पर मिनिमम 50% रखा जाता है। bsc home science का जो ड्यूरेशन है वो 3 इयर्स का रहता है। अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, 3 साल में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है। सेमेस्टर सिस्टम है, इसलिए आपके 3 साल में 6 सेमेस्टर होते हैं। एडमिशन अगर हम देखें तो इसमें एडमिशन आपको मेरिट के बेस पर मिलता है। आपका 12th में जो परसेंटेज होगा उसके बेस पर मेरिट तैयार की जाती है और आपको एडमिशन दिया जाता है।
अब हम जानेंगे कोर्स फीस के बारे में। तो हम यहाँ पर एक एवरेज कोर्स फीस लेकर चल रहे हैं, तो पंद्रह हज़ार से लेकर के डेढ़ लाख तक का एक साल का आपका कोर्स फीस है। ये टॉप इंस्टीट्यूट में आपका एक से डेढ़ लाख तक रहता है। वैसे जो स्टार्टिंग है वो पंद्रह हज़ार से कम में भी किसी किसी कॉलेज या इंस्टीट्यूट में आपको मिल सकता है कि दस हज़ार में आपको ये कोर्स एक साल का आपको पड़ जाए। सो ये हम एक एवरेज लेकर चल रहे हैं कि आपका पंद्रह हज़ार से लेकर के डेढ़ लाख तक आपका एक साल का खर्चा इसमें हो सकता है। अब हम बात करेंगे syllabus की। सो bsc home science में जैसे कि मैंने आपको बताया सिक्स सेमेस्टर होते हैं। मैं यहाँ पर आपको ईयर वाइज जो syllabus है आपका वो बताऊंगी। फर्स्ट ईयर में आपको human development, family resource management, introduction to foundation of food and nutrition, computational skills, dynamics of human communication, applied physical science. तो ये आपका फर्स्ट ईयर का है, मीन्स आपका first semester and second semester दोनों में आपको स्टडी करना होता है। अब हम जानेंगे सेकेंड ईयर का। सेकेंड ईयर में आप जो स्टडी करते हैं उसमें human nutrition, clothing, construction, home science extension education, interior design, fundamental of sociology, fundamentals of psychology, applied life science. So ये आपका सेकेंड ईयर का रहेगा। एंड थर्ड ईयर में आप जो स्टडी करेंगे उसमें consumer economics, fashion design, advanced human development, advanced home science extension and communication, diet therapy first and second, home science extension and education and rural development, statistics and research methods. तो ये आपके तीन साल का syllabus है, तीनों साल में आपको जो स्टडी करना होता है। अब हम टॉप इंस्टीट्यूट जानेंगे। वैसे तो bsc home science जो कोर्स है वो आपको इजीली किसी भी इंस्टीट्यूट में या कॉलेज में मिल सकता है जो भी आपके नज़दीक है। लगभग लगभग सभी कॉलेजेस में ये कोर्स अवेलेबल रहता है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर कुछ टॉप इंस्टीट्यूट जान लेते हैं, जिसमें है first Banaras Hindu university BHU, ये उत्तर प्रदेश से है। Aligarh Muslim university Uttar Pradesh, institute of home economics Delhi, Nirmala Niketan college of home science Mumbai, JD Birla institute West Bengal, university of Delhi जिसको हम डीयू भी बोलते हैं शॉर्ट में, and Nalanda open university Bihar. अगर आप किसी ओपन यूनिवर्सिटी से ये कोर्स करते हैं, जैसे कि मैंने फीस के बारे में बताया था, कहीं कहीं आपको पंद्रह हज़ार से कम में पड़ सकता है, तो अगर आप ओपन यूनिवर्सिटी से करते हैं तो आपको फीस इसमें बहुत कम लगती है, ठीक है। साथ ही अगर आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज से करेंगे तो वहाँ भी आपको कम फीस पे करनी होगी। नेक्स्ट हम जानेंगे job opportunities के बारे में। bsc home science करने के बाद क्या job opportunities रहती हैं, तो इसमें आप health care worker, nutrition expert, child care taker, community representative, इस तरह के और भी जॉब प्रोफाइल्स हैं, job opportunities हैं जो आप ले सकते हैं। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में भी आपको कुछ एक्सप्लेन किए थे, सो इस तरह से आप जॉब इसमें ले सकते हैं। अगर हम एरियाज़ देखें तो इसमें आपको होटल एंड रेस्टोरेंट में आपको जॉब मिल सकती है, Tourist resort, housekeeping, clothing and textile में भी आप अपना करियर बना सकते हैं, इसमें भी आपको जॉब के चांस हैं। Interior designing, fashion designing, hospital and food sector में आप जॉब ले सकते हैं। इसके बेस पर जो गवर्नमेंट वैकेंसीज भी आती हैं, आप गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं, या फिर आप किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब लेना चाहते हैं, या आप खुद का भी बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। लेकिन एक अच्छी जॉब के लिए ज़रूरी है, अगर आप इसमें कोई हायर क्वालिफिकेशन ले लेते हैं, हायर एजुकेशन लेते हैं, तब आपके ज़्यादा चांसेस रहते हैं एक अच्छी जॉब के लिए। ग्रेजुएशन के बेस पर भी आप जॉब ले सकते हैं, लेकिन उसमें सैलरी, अ, कम रहती है, कम चांसेस रहते हैं। हम किसी भी फील्ड में जब कोई हायर क्वालिफिकेशन ले लेते हैं तो हमारे ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं जॉब के लिए। इसमें जो हायर क्वालिफिकेशन है आप आफ्टर bsc home science ले सकते हैं, एमएससी होम साइंस आप कर सकते हैं, MSc home science food and nutrition आप कर सकते हैं। अगर आपने पीजी कर लिया और पीजी के आगे भी आप अपने एजुकेशन या क्वालिफिकेशन कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो आप इसमें एमफिल या पीएचडी भी कर सकते हैं। आफ्टर पीएचडी आप रिसर्च फील्ड में या फिर आप कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, लेकिन इसको करने के बाद आपको नेट क्लियर करना होता है, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, या फिर आप जो रिसर्च फील्ड में जाते हैं तो उसमें भी। सो नेट जेआरएफ पर वीडियो अपलोड है, आप उसको चेक कर लीजिएगा, आपको उससे हेल्प मिलेगी कि क्या प्रोसेस रहती है असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए। So friends, bsc home science course से रिलेटेड मैंने आपको जानकारी दी है। होम साइंस क्या है अब आप ये समझ गए होंगे कि इसमें आप किस किस फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं एंड साथ ही कौन-कौन से कोर्सेज हैं, इस पर मैं सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगी कि आप होम साइंस में, अ, कौन-कौन से कोर्सेज हैं जिनको आप कर सकते हैं। आज मैंने इस video में आपको bsc home science के बारे में एक्सप्लेन किया है। I hope आपको ये video helpful रहा हो, पसंद आया हो। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर लीजिएगा। channel को subscribe करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको video का notification टाइम से मिल सकेगा। Thank you.